सलाम दोस्तों मैं अलताव बेग आज एक नई वीडियो के साथ आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत करता हो करोना वाइरिस के लिए घर में भैटे-बैटे बोर हो गया मुझा चलो दोस्तों के साथ में एक इन्फोर्मिशन शेयर कर लो बीच में मैंने वाटर फीडर बनाए थे क्योंकि मुझे जाना था पुछ दिनों के लिए भार और जैसे के मेरा जो मामला है मैं अकेले ही अपने कभूतरों को समालता हूँ मेरे पास कोई दूसरा बंदा है नहीं तो मुझे जो भी करना है खुदी करना है तो फिर मैं सोचा कि इनको कैसे 6-7 दिनों के लिए इनका बंदोबस कैसे करके जाओ तो ये वाटर ड्रिंकर मैंने बनाया जो मुझे 7 दिनों तक काम आया तभी भी 7 दिनों के बाद भी इसमें पानी बचा था एक्चुली इतना बड़ा वाटर फीडर मिलता नहीं है जितना बड़ा मुझे चाहिए था दस लिटर तक मिलता है शायद और जो नॉर्मल फीडर है ग्रेन के जो फीडर है वो तो मैंने एमजोन से ले लिये थे वो दस किलो का लिया था तो वो भी मुझे चल गया वो भी साथ दिन दाना उसमें भी बचा था तो चलिए आपको मैं बताता हूं मैंने वाटर फीडर कैसे बनाया बीस लिटर का तो सबसे पहले आपको चाहिए पेंड का डब्बा ठीके ना यह पाच किलो के पेंड का डब्बा है इसको मैंने उपर से कटिंग कर दिया क्योंकि मुझे यह मैच करना था इसमें मैंने एक ही होल बनाया पानी पिने के लिए ताके कभूतर पानी गंदा ना कर सके क्योंकि साथ दिन के लिए अगर आप नहीं रहोगे छे-साथ दिन के लिए और अगर पानी गंदा कर देते हैं और वो पिएंगे तो वो डेफिनेटली बिमार पड़ेंगे तो उस वज़े से मैंने इसको एक ही होल रखाओ ठीक है और मैं आपको बता देता हूँ इसको आप कटिंग करोगे तो कटिंग करने का मेजर्मेंट जो है मैं आपको बता दो ये तीन इंच मलब जो बॉटम से लेके जो पहला पहली जो एंट्री मार्क होगा जां कबूतर अपनी चोज डालेगा वो तीन इंच का होना चीए उसके बाद में जो ये है ये देड इंच का है होल जो है देड भाई बेड भाई का मैने रखाओ तीक है न ये अक शक्र हो गया इसलिए मैं व्वीडियो बना रहा हो तो ये मैंने धाई इंच का रखाओ धाई बाई देड ये hole और इसका जो डिस्टेंस है ये तीन इंच का है ठीक है ये आप क्या करोगी ये आप ऐसे रखोगे इसको आप रखोगे और ये 20 लिटर की बिसलरी की बोटल है ठीक है इसको आप भरके भरके इसके ओपर इसको आप ऐसे ऐसा उल्टा करके ठीक है और भरके आपको अपनी ताकत से इसको उठा के एक हाथ यहां रखना है और इसको पलट देना है इसे जब आप पलटोगे तो आटोमेटिकली यह जो इसका मैंने लेवलिंग किया है यहां जो इसका यह इसका जो लाइन है नीचे की उसके नीचे आना ची तो पानी क्या होता है पानी रूख जाता है मतलब वह वैक्यूम क्रेट होके पानी रूख जाता है वहाँ पर और इसमें जितना पानी भरा रहता है मतलब पहुने तीन इंज के डिस्टन्स पे वहां से कबूतर पानी पीता है और यह आस्ते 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 वो रिड्यूस होते रहता है पानी जैसे ऐसे वो लोग पीते है आप समझ गए तो यह मैंने बीस लीटर का फीडर वाटर ड्रिंकर बनाया हुँ और ऐसे ही मैंने 10 लीटर का भी यह 10 लीटर की भी ब्रिस्लरी की वाटर है अगर आपको कम चाहिए्ट तो आप कम भी आप छोटा भी रख सकते हो ये छोटा आप सेम वो ही फंडा है इसका आपको डिस्टन्स देखना है आपको ये मैच करना है मैंने आपको एक रुफ आइडिया दे दिया लेकिन जो लोग जानते है उनको इससे समझ में आ जाएगा जो अपने घर में कुछ ना कुछ करते रहते है तो ये एक फीडर है ये 10 लिटर का है तो ये भी जिसके कम कभूतर है उसको ये काम आ जाएगा जैसे आप 3-4 दिन के लिए आ रहे हो वैसे नॉमली कभूतर पानी पीता है ओन एवरेज 40 से 50 हैमिल दिन में गर्मियों में जाद और थंडियों में इससे थोड़ा कम आप एवरेज समझ के चलो 40-50 एमिल और अगर बच्चे भर रहा है तो उसका डबल कर दो तो अगर बच्चे भर रहा है तो वह 100 एमिल तक जाता है तो आप वह इसाब से कैल्कुलेट करो ठीक है तो एक इंफोर्मिशन थी एक आईडिय मेरे पास था मैंने आप लोगों जो शेयर किया ऐसे भी घर में बटे बटे बोर हो रहा था तो सारे ही लोग बोर हो रहे लेकिन खैर जो गौवर्मेंट के आदेश है आप उनको मानों क्योंकि ये वाकई में ये चीज टेंशन वाली है मतलब हमको खत्रा है सच में तो अप उतने अपने घर में शुरक्षित रहिए और मालिक से भगवान से अल्ला से प्रात्ना करो कि ये सारी चीज़े टल जाए जल से जल और हमारी जिंदगी पहले यसी हो जाए ठीक है दोस्तों जिन भाईयों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज कर दे ताके उनको हर नहीं आने वाली वीडियो मिलती रहे और बैल आइकन दबाना ना भूलिएगा ठीक है इसके साथ अलताव बेक को आग्या दीजिए बाई बाई